जये महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आसा करता हूँ कि भले चंगे होंगे मज़े में होंगे दोस्तों हर व्यक्ति चाहता है कि उसके पास में भरपूर पैसा टका हो, गाड़ी बंगला हो, भोतिक सुक सुविदा हो और अपना जीवन वो बहुत अच्छे से प्रसार करें, लेकिन हर व्यक्ति किस्मत का धनी नहीं होता है और जो व्यक्ति किस्मत का धनी नहीं होता है, ऐसा व्यक्ति काफी मेहनत मसकत करता है लेकिन इसके बावजूद भी मुस्किल से दो वक्त की रोटी जुड़ा पाता है तो आज मैं आपको ऐसा एक उपाय बताने वाला हूँ जो रातो रात आपकी किस्मत को चमका देगा जी हां इस उपाय के बारे में यानि ये उपाय जिस योग से जुड़ा हुआ है उसके बारे में कहा जाता है कि ऐसा योग वाला व्यक्ति रातो रात इसकी बुलंदियों पर पहुँच जाता है ऐसे व्यक्ति के पास में पैसा, ठका, गाड़ी, बंगला, धन, दोलत, ऐस्वर, सब कुछ होता है तो ऐसा ही एक उपाय आज में आपको बताने वाला हूँ कि यदि आप भी चाहते हैं कि आपके पास वो साही सुक सुविदाय हो पैसा हो, गाड़ी हो, बंगला हो, नोकर, चाकर, सब कुछ हो तो आपको मेरे द्वारा बतायागा या उपाय एक बार अवस्य करना चाहिए इसके करने से आप देखेंगी कि बहुत जल्द आपके कामकाच चलने लग जाएंगे इस तरह से नए नए लोग आपको मिलने लग जाएंगे, ऐसे काम आपके बनने लग जाएंगे कि आप खुद अचंबित रह जाएंगे, आपने सोचा नहीं होगा, इस तरह के आपके काम बनने लग जाएंगे उपाई बताने से पहले दोस्तों जो कोई भी दर्सक मेरी चैनल में नया है मैं उसे बता देना चाहता हूँ कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचेंतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूट रहसे हैं जिसके बारे में जानकारी प्रिदान करते हैं तो आप भी इसी तरह की जानकारी में रूची रखते हैं तो अभी हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन को प्रेस कर दीजे इससे हमारे दोरा बताएगे उपाई आप तक आसानी से और तेजी से पोचेंगे और आप इन्हें कभी मिस भी नहीं कर पाएगे तो चलिए दोस्तों बताता हूँ वो उपाई के जिससे आपकी किस्मत रातो रात चमक जाएगी आप जो कुछ भी सुख सुविधा चाहते हैं वो आपको मिलने लग जाएगी तो इसके लिए आपको क्या करना है कि गुरुवार के दिन इस उपाय को आपको करना है गुरुवार के दिन आप क्या करें कि दूध में थोड़ी सी हल्दी मिला ले देखी दूध जो है वो चंदर का प्रतीक है और हल्दी जो है वो गुरु का प्रतीक है इनके मिलन से गज केसरी योग बनता है और जिस किसी भी व्यक्ति की कुंडली में आप सुनेंगे कि गज केसरी योग है ऐसा व्यक्ति आप देखेंगे कि बहुत अमीर होता है ऐसे व्यक्ति के पास में आप देखेंगे गाड़ी, बंगला, नोकर, चाकर, धन, दोलत, भोतिक, सुक, ऐस्वर, सारा ही कुछ आपको देखने को मिलेगा तो आपको क्या करना है, कि दूद में जरासी आप हल्दी मिला ले, और इसको आप ले जाकर कि किसी भी सिव जी के मंदिर में सिव लिंग पर आप इसका अभिसेख करे, ऐसा करने से आप देखेंगे कि बहुत जल्द आपके जो सपने हैं वो साकार होने लग जाएंगे, एक के बाद एक आपके काम बनने लग जाएंगे, और ये क्रिया आपको करनी है 21 गुरुवार, सिर्फ गुरुवार गुरुवार के दिन करनी है, और 21 गुरुवार आपको इस क्रिया को करनी है, अब जो भोले संकर हैं, वो इतने भोले हैं कि वो अपने भक्तों को, जो कुछ चा वी सी उपाय के साथ मुझे दीजे विदा और आप लोग देखते रहे हैं दीविप्रताथ और अपने जीवन में लाबनुत होते रहे हैं धन्यवाद